जय माता दी। मैं आचार्य आशीष सेमल आपका स्वागत करता हूं Astro kalganana में। आज मैं आपको फरवरी महीने का राशिफल बताने जा रहा हूं। मिथुन राशि का जो राशिफल मैं बता रहा हूं ये चंद्र राशि के आधार पर है, यानी कि आपकी जन्म पत्रिका जन्म कुंडली की जो राशि बनती है उस राशि के आधार पर। अगर आपको अपनी चंद्र राशि पता नहीं, इस राशिफल को आप अपने प्रचलित नाम राशिफल पर घटित कर सकते हैं। आपकी मिथुन राशि से यहाँ पर मैंने कुंडली का निर्माण किया है, गोचर कुंडली का, जहाँ पर 3 अंक लिखा वो आपकी राशि है मिथुन राशि। और मिथुन राशि से आपके सुख भवन पे जहाँ पर 6 अंक लिखा वहाँ पर केतु और चंद्रमा विराजमान हैं। और आपके सप्तम भवन में जहाँ पर 9 अंक लिखा हुआ है वहाँ पर शुक्र, बुध और साथ में मंगल विराजमान है। अष्टम में आपके जहाँ पर 10 अंक है वहाँ पे सूर्य ग्रह विराजमान है। भाग्य में शनि ग्रह विराजमान है और कैरियर के भवन दशम में राहु विराजमान है। और आपकी राशि से एकादश भवन में देवगुरु बृहस्पति विराजमान है। बुध का परिवर्तन 1 तारीख रात्रि के बाद यानी 2 तारीख को बुध ग्रह आपकी राशि से अष्टम में चले जाएंगे, क्योंकि आपकी राशि के मालिक हैं वो अष्टम में चले जाएंगे जहां पर सूर्य विराजमान है। और फिर दोबारा बुध का परिवर्तन होगा 20 फरवरी को। 20 फरवरी को बुध ग्रह भाग्य में चले जाएंगे और सूर्य ग्रह भी अष्टम से निकल करके 13 फरवरी के बाद भाग्य में चले जाएंगे। और मंगल आपके सप्तम से 6 फरवरी को अष्टम में चले जाएंगे और शुक्र ग्रह भी सप्तम से अष्टम में चले जाएंगे 12 फरवरी को। तो ये गोचर ग्रहों के आधार पर आपका कैसा रहेगा फरवरी का महीना। फरवरी के शुरू में आपके लिए थोड़ा सी कारोबार में उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा, क्योंकि सभी ग्रह ज़्यादातर सूर्य अष्टम में है, बुध ग्रह अष्टम में है और शुक्र भी अष्टम में है। पहले सप्तम में है, उसके बाद अष्टम में चले जाएंगे और मंगल ग्रह भी अष्टम में है। आपके लिए सबसे बड़ी बात है कि देवगुरु बृहस्पति का एकादश भाव में होना। यहाँ पर बैठ कर के देवगुरु बृहस्पति आपको लाभ के अवसर देते रहेंगे। ऐसा नहीं है कारोबार एकदम बंद हो जाएगा। कारोबार को चलाने के लिए देवगुरु बृहस्पति आपके एकादश भाव में बैठे हुए हैं। आपके लिए हर क्षेत्र के लिए लाभ प्राप्त होगा आपको। और साथ में देवगुरु बृहस्पति जो दृष्टियां हैं वो पंचम दृष्टि से आपके पराक्रम को देखेंगे। आप मेहनत करेंगे, ज्ञान के बदौलत अपने ज्ञान से आप अपने रुके हुए रास्ते खोलेंगे और आपकी मदद के लिए आपके पार्टनर खड़े रहेंगे, आपके सहयोगी खड़े रहेंगे, क्योंकि शुक्र ग्रह भी आपकी सप्तम में है।
12 फरवरी तक, तो व्यापार पार्टनरशिप के कामों में ठीक ठाक ही रहेगा आपका। दाम्पत्य जीवन में भी मतभेद की स्थितियां हल्की फुल्की रहेंगी, इतना ज़्यादा मतभेद की स्थितियां नहीं दिखती हैं। और 13 तारीख के बाद जब सूर्य ग्रह आपकी राशि से भाग्य में चले जाएंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। सरकारी क्षेत्रों में से लाभ प्राप्त होगा, जो सरकारी डिपार्टमेंटों में है आपके काम बनेंगे, उन्नति आपको मिलेगी, मान सम्मान प्रतिष्ठा आपको मिलेगी। सूर्य का भाग्य में जाना बहुत अच्छा है, क्योंकि पहले सूर्य सप्तम में थे, सप्तम के सूर्य भी बहुत परेशान करते हैं, जनवरी के महीने में रहे, और उसके बाद अष्टम के सूर्य भी आपके ज़्यादा श्रेष्ठ कर नहीं है। जब भाग्य में सूर्य जाएंगे 13 फरवरी के बाद तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, आपके काम बनेंगे, भाग्य का साथ मिलेगा, क्योंकि वे काम जो है वो चलने लगेंगे, मेहनत आप अधिक करेंगे, धन की वृद्धि के योग बनेंगे। और बुध ग्रह भी जब अष्टम से, क्यों आपके राशि के मालिक, वैसे अष्टम में जो विदेश में रहते हैं वहाँ जो परमानेंट लोग हैं विदेश में, वो वाद विवाद से बचे। और स्वास्थ्य को लेकर भी 13 तारीख तक मिथुन राशि वालों को जैसे यूरिन इन्फेक्शन है, जैसे पथरी का रोग है, पेट में दर्द है, ये आपको परेशान कर सकता है, क्योंकि शुक्र भी अष्टम में रहेंगे, सूर्य भी अष्टम में रहेंगे और आपके बुध भी अष्टम में रहेंगे। एलर्जी आपको हो सकती है, एलर्जी से बचें, खान पान से बचें और तीखा व्यंजन न खाएं, तो ये सावधानी आपने बरतनी है। लेकिन जो परमानेंट विदेश में रहते हैं उनके लिए वाद विवाद से बचें और विदेश जाने का योग भी बनेगा मिथुन राशि वालों का फरवरी के महीने में। विदेश से जुड़े हुए कारोबार रोजगार में उन्नति देखने को मिलेगी आपको। और बुध ग्रह जब भाग्य में चले जाएंगे 20 तारीख के बाद, तो आपके लिए ऐसे धन धान्य की वृद्धि के योग बनेंगे, आपके रुके हुए काम बहुत अच्छा चलने लग जाएंगे और शेयर मार्केट में, लॉटरी में आपको धन संपदा की वृद्धि दिखेगी, क्योंकि मिथुन राशि वाले पैसे का लेन देन बहुत करते हैं, अर्थ को जानने वाले मिथुन राशि वाले हैं। तो आप जो साधना करते हैं, जो उपासनाएं करते हैं, जो उपाय करते रहते हैं, उनके लिए तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि अष्टम में अष्टम भाव आयु का भी है, साधना का भवन भी है। यहाँ पर सभी ग्रह होना साधना करने वालों के लिए, उपाय करने वालों के लिए बहुत अच्छा है। जो नित्य उपाय करते रहते, अपने बुद्ध के उपाय करते, गणेश जी की उपासना करते हैं या प्रकृति की सेवा करते हैं, गौओं की सेवा करते हैं, पक्षियों को दाना देते हैं, ब्राह्मणों संतों को दान पुण्य करते हैं, मंदिरों में जाके दर्शन करते हैं, गंगा स्नान करते हैं, सूर्य को अर्घ देते हैं, अपने घर में दिया बत्ती करते हैं, तो उनके लिए काफी फर्क होगा। तो अन्य ग्रह जैसे कि देवगुरु बृहस्पति की पंचम दृष्टि रहेगी, वो भी आपके लिए बहुत बढ़िया, विद्यार्थियों के लिए पठन पाठन के लिए बहुत अच्छी स्थिति है, संतान का योग भी बनेगा। और प्रॉपर्टी संबंध में प्रॉपर्टी को लेन देन जो है सोच समझ के करना आपने फरवरी के महीने में, क्योंकि मंगल भी अष्टम में है और प्रॉपर्टी भवन में केतु ग्रह विराजमान है और साथ में राहु की दृष्टि भी है, तो आपने थोड़ा सी किसी के बहकावे में नहीं आना है, किसी के भड़काव में नहीं आना है। जैसे कोई आपको दूसरे के प्रति षड्यंत्र के करवाने के लिए काम करवा सकता है, आपका प्रयोग कर सकता है, आपने बचना है कि मेरे द्वारा किसी का अहित ना हो और मैं किसी के बातों पर विश्वास ना करूं जब तक मैंने अपने आंखों से नहीं देखा। तो बचना है आपने षड्यंत्र से। कारोबार में, कैरियर में जहां आप काम करते हैं, थोड़ा सी मतभेद की स्थिति से बचना है। सुना जैसे किसी ने बोल दिया तो षड्यंत्र से बचना है आपने। और कारोबार में भी आपका 13 तारीख के बाद बहुत अच्छा स्थिति आपको दिखेगी। शनि ग्रह भाग्य में बैठे हुए हैं तो भाग्य स्थान की वृद्धि करते हैं शनि ग्रह बैठ करके, तो भाग्य की वृद्धि तो आपको मिलेगी, भाग्य का सपोर्ट मिलेगा, आप मेहनत अधिक करेंगे, साथ में लाभ के अवसर आपको प्राप्त होते ही रहेंगे और जो कर्जा है वो भी धीरे धीरे आपका कम होगा। शत्रुओं से भयभीत ना हो, क्योंकि शनि की दृष्टि जो है आपके छठे भवन पर पड़ी हुई है। शनि ग्रह छठे भवन को देख रहे हैं, तो मिथुन राशि वालों को अपने षड्यंत्र कार्यों से भयभीत होने की जरूरत नहीं, शत्रुओं से भयभीत होने की जरूरत नहीं है। शनि ग्रह उनको अपने आप ही साफ कर देंगे। आप मेहनत करते जाइए, अच्छे काम करते जाइए, तो आपके लिए बहुत श्रेष्ठ कर रहेगा और स्वास्थ्य में भी आपका सुधार होगा 13 तारीख के बाद। आप उपाय कर लीजिए, आपके लिए मैंने गणेश जी के उपाय बता दिए, लेकिन जब भी आपकी राशि से चंद्रमा छठे, आठवें और 12वें रहेंगे तो आपको मानसिक तनाव, चिड़चिड़ापन ज़्यादा हो सकता है। इसके लिए आपने शंकर भगवान जी की उपासना करनी और इन जो तारीखें मैं आपको बताऊं इन तारीखों पर आपने भगवान शंकर को प्रातःकाल जल्दी उठ करके दूध में तिल मिला करके भगवान शंकर को चढ़ाना है। ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करें या मृत्युंजय मंत्र का जप करें।
और चंद्रमा का दान करें, दूध का दान करें उस दिन, तो आपके लिए बहुत श्रेष्ठ कर रहेगा। वो तारीखें मैं आपको बता देता हूँ, वो तारीखें हैं 4-5 तारीख, 8-9 तारीख और 16-17 तारीख। ये तारीखें आपके लिए थोड़ा तनाव लेकर के आएंगी। प्रिय दर्शकों, अगर आप अपनी जन्म पत्रिका, जन्म कुंडली मुझे दिखाना चाहते हैं तो नीचे अपॉइंटमेंट नंबर चल रहा, इन नंबरों पर संपर्क करके आप अपने जन्म पत्रिका अध्ययन करा सकते हैं। अभी के लिए मुझे अनुमति दीजिए। नमस्कार, जय माता दी।